स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा 11 में विषय व्यवसाय अध्ययन का Grahkarya, जो कि अध्याय दो व्यावसायिक संगठन के स्वरूप से लिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। सामान्य साझेदारी एवं सीमित साझेदारी में अंतर लिखो। तो इसके अंतर निम्न प्रकार से हैं। एक तरफ सामान्य साझेदारी लिख देंगे, बीच में एक खांचा बना लेंगे, डंडी बना लेंगे आप, और अगली तरफ सीमित साझेदारी। तो वन बाय वन कर रहे हैं। इसमें साझेदारी का दायित्व असीमित तथा इकट्ठा होता है सीमित में। इसमें कम से कम एक साझेदार असीमित दायित्व वाला होना जरूरी है तथा बाकी साझेदार का दायित्व सीमित होता है। दूसरा, प्रत्येक इसमें प्रत्येक साझेदार को फर्म के प्रबंध में भाग लेने का अधिकार होता है, जबकि इसमें साझेदारों के प्रबंध में अधिकार नहीं होता है। अगला है, पंजीकरण अनिवार्य नहीं है, इसे पंजीकरण अनिवार्य है। चौथा, किसी भी साझेदार की मृत्यु, पागलपन, दिवालियापन से फर्म पर प्रभाव पड़ता है, जबकि सीमित में केवल सीमित साझेदार की मृत्यु, पागलपन या दिवालियापन होने से फर्म पर प्रभाव नहीं पड़ता। प्रश्न नंबर दो है, गुप्त साझेदार कौन से होते हैं, लिखिए। गुप्त साझेदार पूंजी लागत है पर आम जनता को पता नहीं है, प्रबंध में भाग लेता है, लाभ हानि बांटता है और सीमित दायित्व होता है। प्रश्न नंबर तीन है, साझेदारी संलेख क्या होता है, इसमें किन बातों का उल्लेख किया जाता है। साझेदारी संलेख एक ऐसा दस्तावेज है जिसमें साझेदारों का विवरण लिखा जाता है एवं नियम लिखे जाते हैं। इसमें निम्न बातों का उल्लेख किया जाता है: फर्म का नाम पता, साझेदारों का नाम पता, साझेदारी की अवधि, व्यापार का क्षेत्र, साझेदारों द्वारा दी जाने वाली पूंजी, लाभ हानि का अनुपात, साझेदारों का वेतन, आहरण, पूंजी पर ब्याज, आहरण पर ब्याज के नियम, साझेदारी के अधिकार एवं दायित्व, साझेदार के आगमन, निर्वा निवृत्ति व फर्म के समापन पर संबंधी नियम और विवादों को हल करने के लिए विधियां और ख्याति का मूल्यांकन। प्रश्न नंबर चार है, सहकारी समिति की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। सहकारी समिति की प्रमुख विशेषताएं कुछ निम्न प्रकार से हैं। स्वैच्छिक सदस्यता, समापन हित रखने वाली कोई भी व्यक्ति सीमित का सदस्य बन सकता है, समिति का सदस्य बन सकता है। दूसरा, वैधानिक स्थिति, इनका पंजीकरण अनिवार्य है। तीसरा, सीमित दायित्व, सदस्यों का दायित्व उनके द्वारा लगाई गई पूंजी तक सीमित होता है। चौथा, इसका नियंत्रण स्वयं सदस्यों द्वारा प्रजातंत्रात्मक आधार पर किया जाता है। पांचवा, इसका उद्देश्य अपने सदस्यों की संभव सहायता कैसा करना होता है। छठा, यह नगद नगद व्यापार को प्राथमिकता देता है। सातवां, इनके लेख तथा वार्षिक रिपोर्ट पर सरकारी नियंत्रण होता है। आठवां, यह अपना वित्त सदस्यों को बेचे हुए अंशों से एवं सरकार से प्राप्त ऋण से एकत्र करता है। प्रश्न नंबर पाँच है, उपभोक्ता सहकारी समिति के बारे में लिखिए। ये आम जरूरत की सभी वस्तुएँ सीधे उत्पादों और थोक व्यापारियों से खरीदकर सदस्यों को उचित कीमतों पर उपलब्ध कराती है। इनका मुख्य उद्देश्य होता है मध्यस्थों के द्वारा किए जाने वाले शोषण को ख़त्म करना। तो इस प्रकार से था हमारा आज का बिजनेस स्टडीज़ का Grahkarya. जुड़े रहे चैनल के साथ, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।